Punjab के मुख्यमंत्री का कहना है कि किसान और बिचौलियों के बीच का जो रिश्ता है उसमें आपने खलल पैदा कर दी है, क्योंकि किसान कम से कम जानता तो था कि वो किसे बेच रहा है। अब जो है कॉरपोरेट्स जो हैं, जो फेसलेस होते हैं, उनको बेचना पड़ेगा, तो जो कॉन्फिडेंस लेवल है किसान का वो कम हो गया है।
Punjab के मुख्यमंत्री राजनीतिक बात कर रहे हैं। मैं Punjab के मुख्यमंत्री से पूछना चाहता हूं कि आप जब चुनाव लड़े थे तो आपने manifesto में इसका उल्लेख क्यों किया था कि एपीएमसी को, एक्ट को हम बदल देंगे, टैक्स को हम ख़त्म कर देंगे, अंतर्राज्यीय व्यापार को हम बढ़ावा देंगे। Congress एक तरफ अपने नेशनल manifesto में भी ये बात रखती है और स्टेट manifesto में भी ये बात रखती है। तो Congress का कोई भी नेता, चाहे वो राज्य का हो चाहे केंद्र का हो, उसको पहले ये बोलना चाहिए कि हमने जो घोषणा अपने manifesto में की थी अब हम उससे पलट रहे हैं, तो मैं उनका आर्गूमेंट सुनने के लिए तैयार हूं। बाकी उनका कोई भी आर्गूमेंट सुनने लायक नहीं है। किसानों को भ्रमित करने वाला है, भ्रामक प्रचार करने वाला है, बेबुनियाद है, उसका एक्ट के प्रावधानों से कोई लेना देना नहीं है। और मैं आपके माध्यम से Punjab के किसानों को, देश भर के किसानों को और Congress पार्टी के नेताओं को कहना चाहता हूं कि आप बिल की आत्मा को समझो, किसानों के साथ न्याय होने दो। किसान बहुत दिन तक परेशान हो चुका है, शोषण का शिकार हो सका, हो, होता रहा है। अब उसको जरा मुक्त होने का समय आया है, तो मुक्त होने के लिए उसको मार्ग प्रशस्त करिए।
ये इतना फायदेमंद है, ये अगर ये बिल्स इतने फायदेमंद हैं तो फिर इतना हो हल्ला क्यों हो रहा है? क्या आप समझते हैं ये सिर्फ पॉलिटिकल है, राजनीतिक षड्यंत्र है?
ये पू, ये पूरा राजनीतिक है। लोकसभा में चार घंटा इन बिलों पर चर्चा हुई, लोकसभा से पास हो गया। Rajya Sabha में पूरा चार साढ़े चार घंटा चर्चा हुई, हर दल के नेता ने अपना विचार व्यक्त किया और उसके बाद जब सारा विचार विमर्श हो गया तो मुझे रिप्लाई देने के लिए उपसभापति जी ने कहा, तो मैं रिप्लाई दे रहा था। उसी समय एकदम अलोकतांत्रिक झंझट उपस्थित कर दिया Congress के लोगों ने हाउस पर और एक कायराना हरकत की उन्होंने, उपसभापति के साथ अभद्रता की और अलोकतांत्रिक तरीके से सदन को बाधित करने का प्रयास किया। लेकिन मैं कुल मिला के ये कहना चाहता हूँ कि आप लोकसभा और Rajya Sabha दोनों की प्रोसीडिंग उठाओ, कौन से दल के किस नेता ने भाषण दिया और वो बिल के किस प्रावधान को आपत्ति कर रहे हैं। बिल पर कोई बोला ही नहीं, सिर्फ हमारे पक्ष के लोग बोले कि बिल में ये खूबी है, ये खूबी है, ये खूबी है। अब बिल में MSP नहीं है, MSP होना चाहिए। बिल में एपीएमसी खत्म नहीं हो रही, एपीएमसी को खतरा हो गया, किसान ऐसा कर रहा है वैसा कर रहा है, पॉलिटिकल भाषण दे रहे हो। तो मैंने भी अपना भाषण यहीं से शुरू किया। मुझे लगता था, मैंने कहा Rajya Sabha में आएँगे तो कुछ सुझाव ऐसे होंगे जिस पर सरकार को विचार करना हो, लेकिन जब पॉलिटिकली भाषण देना है तो मेरे लिए आसान है, मैं पॉलिटिकल उत्तर दे दूँगा। तो ये कुल मिला के अपने निजी स्वार्थों के लिए Congress के लोग और कुछ प्रतिपक्षी लोग मिलकर किसान को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इनको ये लग रहा है कि जो काम बरसों तक ये नहीं कर पाई Congress की सरकार यूपीए में, जीएस, जीएसटी कर सकती थी लेकिन हिम्मत नहीं जुटा पाई।
आपने कहा दस साल नहीं कर पाई,
Congress की सरकार मनमोहन सिंह चाहते थे, कृषि मंत्री शरद पवार जी चाहते थे अब हम रिफॉर्म लाए, वो चाहते उस समय रिफॉर्म कर सकते थे, उनकी इच्छा तो यही करने की थी, लेकिन कुछ लोगों के दबाव में यूपीए सरकार इसको हिम्मत नहीं कर पाई। और आपको मालूम है प्रधानमंत्री Narendra Modi जी तो देश के प्रति प्रतिबद्ध हैं। अगर देश के लिए जीएसटी जरूरी है तो कोई भी विरोध करे जीएसटी आएगा और पास भी होगा। और अगर देश में खेती को आगे बढ़ाने के लिए ये दोनों विधेयक जरूरी है तो विधेयक का विरोध राजनीतिक रूप से कोई भी करे, इससे क्या फ़र्क पड़ता है। विधेयक आएँगे और किसानों का भला होगा।
तो फिर पार्लियामेंट में डिवीजन वोट क्यों नहीं आ, किया गया? अगर नंबर है आपके पास, सब कुछ है, डिवीजन वोट कर लेते या फिर अगर select committee पे ही भेज देते, आप इतने कॉन्फिडेंट हैं तो।
नहीं नहीं, select committee में भेजने की ज़रूरत नहीं है ना, दो लाइन का बिल है, select committee को भेजा जाता है वो बिल जो पचास पन्नों का हो और उसमें बहुत सारी धाराएँ हों और बरसों तक उसकी स्क्रूटनिंग करना हो, इसमें मैं समझता हूँ select committee में भेजने के लिए क्या है। एपीएमसी के बाहर बिना टैक्स के ये विधेयक किसान को अपना माल बेचने की स्वतंत्रता प्रदान करता है।
ये
जो जो व्यक्ति इस अंगूठी को बनाता है, इस अंगूठी को जो बनाता है वो उस अंगूठी की खुद कीमत तय करता है ना। आप दुकान पे जाओगे और अगर उसको दुकानदार को मालूम है कि उसे आपको अंगूठी नहीं बेचना तो वो मना कर देगा कि नहीं भाई आप कितने भी पैसे दो मैं नहीं बेचूँगा। ये स्वतंत्रता है ना उसको। कोई भी उत्पादन करता अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए खुद ही कीमत तय करता है, कहाँ बेचेगा ये खुद ही तय करता है। लेकिन किसान सबसे बड़ा उत्पादन करता होने के बावजूद भी अपनी फसल को कहाँ बेचेगा ये तय करने का उसको अधिकार सत्तर साल में नहीं दिया। किस कीमत पर बेचेगा ये अधिकार Congress के लोगों ने उनको नहीं दिया। आज अगर मोदी जी ये अधिकार उसे दे रहे हैं और बिना टैक्स के खरीद फरोख्त हो सकती है टैक्स को फ्री कर रहे हैं, तो इसमें किसी को क्या आपत्ति है? select committee इसमें क्या करेगी?
जब आप select committee मैंने इसलिए कहा क्योंकि बहुत कह रहे बहुत से लोग कह रहे हैं कि जब इसका निर्माण हुआ, इस जब आप इस बिल का निर्माण कर रहे थे तो आपने कंसल्ट नहीं किया जो स्टेक होल्डर्स हैं, तो इसलिए select committee के बारे में कह रहे हैं कि जो जिन राज्यों को इफेक्ट करने वाला है सबसे ज़्यादा, वहाँ के किसान हो, वहाँ पे व्यापारी हो, वहाँ के जो पॉलिटिशियंस हो, जो भी हो, उनके साथ विचार विमर्श नहीं हुआ।
देखिए, ज़्यादा विचार विमर्श तब होता है जब नीयत में खोट हो। <laughs> जब मैं आपको आज़ादी देने वाली बात कर रहा हूँ तो आपको आज़ाद होने में कोई तकलीफ होना ही नहीं है और किसान को कोई तकलीफ है ही नहीं। मैंने कहा ये तकलीफ नेताओं की है और नेताओं की राजनीति की तकलीफ है, अपने निजी स्वार्थों की तकलीफ है। इस बिल से किसी को तकलीफ नहीं है, न किसान को है, न कोई आर्गुमेंट किसी नेता के पास है, न राजनीतिक दल के पास है।
तो Congress इसे अब काला कानून कह रही है और वो इस हफ्ते से राज्यों में प्रदर्शन शुरू हो जाएंगे और वो कह रहे हैं कि ये मौत का पैगाम है छोटे किसानों के लिए। आपके आपका क्या विचार है इस बारे में?
मैं समझता हूँ Congress का नेतृत्व तो बौना हो गया है। न वो खेती किसानी को समझता है, न देश के हित और अहित को समझता है। और किसान में जो Congress में जो अच्छे लोग हैं उनकी पूंछ समाप्त हो गई है। तो जिन लोगों के हाथ में नेतृत्व है उनकी कोई हैसियत देश में बची नहीं है, उनका अपनी पार्टी में भी कोई नहीं सुनता है और इसलिए वो कुछ भी गलत सलत बात करके देश को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। मैं Congress के नेतृत्व को कहना चाहता हूं कि वो आर्गुमेंट करना है तो विधेयक के प्रावधानों पर करें, सरकार जवाब देगी और थोड़े दिन में तो ये स्थिति है किसान जवाब देगा उनको, आंदोलन करें तो।